राधे राधे दोस्तों, ठंडियों में मटर खा खा करके तो तबीयत बहुत ज़्यादा उब जाती है, तो वही हमने सोचा कि चलो कुछ आज स्पेशल और कुछ अलग ही आज बनाते हैं। तो देखिए आज हमने बनाया है कढ़ी, बेसन का पकौड़ा है इसमें। खाने में बड़ा ही डिलीशियस, बड़ा ही टेस्टी, बड़ा ही सुपर था। और तरीका जो है मैं बताऊंगी आपको बनाने का, जिससे ये बहुत ही अच्छा डिलीशियस बन करके तैयार हो जाता है। देखिए हमने यहाँ पर दो कटोरी ले लिया है बेसन। बेसन तो हमने बाहर पैकेट का ही लिया हुआ है, फॉर्चून है कंपनी का नाम। इसका बेसन बड़ा अच्छा आता है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करना होता है। बेसन और पानी को हमें फेंटना बहुत अच्छे से पड़ता है। बस इसी पर डिपेंड करता है कि हमारी जो पकौड़ी है वो कितना फूल करके तैयार हो जाएगी। इकट्ठे आप लोग सारा पानी बेसन में ना डाल देना, थोड़ा-थोड़ा करके डालना और देखना इसकी कंसिस्टेंसी जो है बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। कंसिस्टेंसी इसकी ऐसे रखना आप लोग जिससे आप लोग बेसन के घोल को हाथ से उठा करके कढ़ाई में पकौड़ों के रूप में छोटे-छोटे डाल सके। इसी टाइम हमें एक घटना याद आ जाती आ जाती है। जब मैं नई नई मेरी शादी हुई थी तो हमारी सासू माँ ने बोला कि जाओ जा कर के कढ़ी बना करके तैयार करो। मैं तो किचन में चली गई, बनाने हमें आता नहीं था, बस एक आइडिया था कि कैसे बनता है। ऊपर से सासू माँ ने बड़ा तेज़ आवाज़ में बोला कि पकौड़े एकदम फूले फूले होना चाहिए। अब मेरे लिए बड़ी समस्या हो गई। तभी मेरे पति आते हैं किचन में और उन्होंने हमसे बोला कि देखो बेसन और पानी को तब तक फेंटो जब तक पकौड़े को जब तुम पानी में डालो ना तो वो पकौड़ा पानी में नीचे बैठ जाए। इसका मतलब कि तुम्हारा बेसन का घोल एकदम तैयार है पकौड़ी बनने के लिए। उसका पकौड़ा बड़ा ही सॉफ्ट सॉफ्ट बनता है। मैंने कम से कम एक घंटे तक बेसन को फेंटा, लेकिन रिजल्ट में, और मैं जितना जितना उसे फेंटती जा रही थी उतना ही आसानी से बेसन ऊपर चलता आ जा रहा था, उसका पकौड़ा ऊपर उठ के आ जा रहा था। अब तो मैं बड़ी टेंशन में हुई। एक घंटे तक फेंटने के बाद मेरे सासू माँ ने आया, फिर उन्होंने बताया कि पकौड़ा जो है पानी के ऊपर आ जाता है, इसका मतलब कि बेसन तुम्हारा बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। देखिए हमने उधर क्या किया, बेसन में का जो घोल है उसमें हल्दी, नमक, जीरा डाल दिया, थोड़ा हींग भी डाल दिया। अब हमने चढ़ा लिया है कढ़ाई में तेल। तेल देखिए मैं बहुत ही थोड़ा सा डालती हूँ क्योंकि ये जला हुआ तेल बड़ा नुकसानदायक हो जाता है। और हमने बेसन में डाली हुई सारी चीज़ों को अच्छे से घोल लिया है। फिर उसका देखिए कितने छोटे-छोटे पकौड़ियाँ हम डाल रहे हैं कढ़ाई में। यहाँ पर देखिए देखेंगे आपके पकौड़ी मैंने जो डाला तो बहुत छोटा है, लेकिन जब ये कढ़ी में जाएगा बेसन के घोल में तब ये जस्ट डबल साइज़ की हो जाती है। तो इसका सबसे बड़ा रीज़न यही होता है कि मैंने बेसन और दही को जो बहुत अच्छे से फेंटा है ना, और फेंटने के बाद हमने चेक क्या किया है कि हमेशा पानी में जैसे ही आप पकौड़ी डालेंगे वैसे पकौड़ी ऊपर आ जाती है। तो इसका मतलब हमारा पकौड़ी बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए अब हम इसको थोड़ा सा ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेते हैं।
और फ्राई करके ऐसे ही हम सारा अपना पकौड़ा बना लेते हैं। अब देखिए इसमें हमारा थोड़ा बेसन का घोल बच जाता है, तो अब हम बारी है ग्रेवी बनाने की, मतलब बेसन का घोल बनाने का। हमने कम से कम आधा कटोरी बेसन इसमें और ऐड कर दिया रसा बनाने के लिए, ठीक है जी। अब इसके बाद हमने लिया है दही एक पैकेट। आप किसी भी कंपनी का दही ले लेना, घर में जमा हुआ दही ले लेना। वो आधा किलो दही हमने इसमें पूरा पूरा डाल दिया अच्छे से। इसके बाद हमने डाल दिया आधा चम्मच से ज़्यादा, थ्री पॉइंट फोर चम्मच हल्दी डाल दिया। एक चम्मच हमने डाल दिया मसाले। ये मसाले में मेरे गरम मसाला प्लस धनिया ऐड है, इसलिए मैं इतना मसाला ये सब डाली हूँ। इसके बाद हमने लाल मिर्च डाल लिया और लाल मिर्च डाल मिर्च डालने के बाद देखिए मैं इसे कितने अच्छे से स्पून से मिला रही हूँ। बहुत से लोग कहते हैं ना कि कढ़ी को जब कढ़ाई में डालो ग्रेवी को तो लगातार चलाना पड़ता है। मैं अपने कढ़ाई कढ़ी को लगातार नहीं चलाती हूँ, मैं ऐसे बहुत अच्छे से घोल लेती हूँ और घोलने के बाद फिर और देखिए हमने यहाँ पे गर्म पानी डाला है। एक यहाँ पे सीक्रेट ये भी चीज़ें हैं कि जब आप जैसे ये कढ़ी का जो मैं घोल तैयार कर रही हूँ उसमें जब आप गर्म पानी डालोगे ना तो कढ़ाई में ये तुरंत बहुत जल्दी गर्म हो जाती है और बहुत अच्छे से थोड़ी देर तक आप इसको मिक्स कर लेना अच्छे से। तो फिर आपको इससे क्या फ़ायदा होगा कि कढ़ाई में हमें लगातार घोल चलाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत लोग का कहते हैं कि हमारी घोल फट जाते हैं, लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं होता है। यहाँ देखिए अजवाइन जीरा और लाल मिर्च का हमने तड़का लगा दिया है। अजवाइन का तड़का आप कढ़ाई में ज़रूर से ज़रूर लगाना, कढ़ी में बहुत अच्छा होता है। देखिए जो भी हमने घोल बनाया था सारे घोल को हमने इसमें डाल दिया है। हम एक बार मिक्स कर ले रहे हैं कि जैसे नीचे तुरंत बेसन बैठ जाता है, ना बैठे। अब इसके बाद देखिए मैं पूरा गर्म पानी, कम से कम तीन गिलास के करीब हमने गर्म पानी इसमें डाल दिया है। और डालने के बाद अब हमें हमें बारी है कि कढ़ी हमारी बहुत अच्छे से खौलनी चाहिए। कई लोग क्या करते हैं कि कढ़ी को बस एक बार खौलाते फिर बंद कर देते, नहीं। अब कढ़ी में जब हमारे उबाल आने लगा ना तब हमने नमक डाला है। इससे हमारी कढ़ी जो है और अच्छी बन करके तैयार हो जाती है। अब देखिए हमारी कढ़ी बहुत अच्छे से उबल रहा है। कढ़ी में आप जितना उबाल डालोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा कढ़ी का कलर खिल करके आता है। देखिए हमारा कढ़ी कम से कम दस मिनट तक उबला है। उसके बाद हमने डाल दिया अब इसमें पकौड़ी। पकौड़ी डाल करके हमने इसको कर दिया है बंद। बंद करने के बाद अब बारी है इसमें एक बहुत ही अच्छा मज़ेदार तड़का लगाने का। हमने जो फ्राइंग पैन है उसको चूल्हे पर चढ़ा दिया है, उसमें डाल दिया दो चम्मच देसी घी। इसके बाद डाल दिया जीरा। जीरा थोड़ा तड़क जाएगा, उसके बाद डाल दिया हमने हरा मिर्च। और हरा मिर्च डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा रेड चिली। रेड चिली आप डालो चाहे ना डालो, ये आपके ऊपर थोड़ा कसूरी मेथी। और फिर बस चूल्हा बंद करके हमने कढ़ी के ऊपर डाल दिया है ये पूरा तड़के का सामान। इससे कढ़ी दिखने में में बहुत अच्छा लगता है। देखिए कढ़ी यहाँ पर कितनी सुंदर दिख रही है। जितना सुंदर ये दिखाई दे रहा है उतना ही सुंदर ये खाने में भी लगता है। इसलिए आप लोग इतनी अच्छी डिलीशियस कढ़ी बनाइए और अपने घर परिवार को खिलाइए। देखिए घर के सदस्यों को प्यार से खाना परोसिए और उतने ही प्यार से उनको खिलाइए। देखिए चावल के ऊपर हमने कढ़ी डाल लिया है और विश्वास करिए ये खाने में इतना डिलीशियस, इतना ज़्यादा टेस्टी था, मैं बता नहीं सकती। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। Very very thank you.